नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से। दोस्तों, अगर आप अपनी लाइफ में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। दोस्तों, हिंदू धर्म में शनिवार का दिन भगवान शनिदेव को समर्पित होता है। नवग्रहों में शनि ही एकमात्र ऐसा ग्रह है जिसे सबसे क्रूर माना जाता है। शनि की साढ़े साती या शनि की ढैया का नाम सुनकर बड़े से बड़े अमीर व्यक्ति पर भी प्रतिकूल मनोवैज्ञानिक प्रभाव पड़ता है। ये बात बहुत ही कम लोग जानते होंगे कि शनि ग्रह ईमानदार लोगों के लिए यश, धन, पद और सम्मान का ग्रह माना जाता है। शनि संतुलन एवं न्याय के देवता है। शनि अर्थ, धर्म, कर्म और न्याय का प्रतीक है। शनि ही धन संपत्ति, वैभव और मोक्ष भी देते हैं। कहते हैं शनिदेव पापी व्यक्तियों के लिए अत्यंत ही दुखदायक है। शनि की दशा आने पर जीवन में कई उतार चढ़ाव होते हैं, जिससे जीवन पूरी तरह डगमगा सकता है। बड़े से बड़ा अमीर व्यक्ति भी कंगाल बन सकता है। परंतु शनिदेव कुछ लोगों के लिए अत्यंत शुभ और श्रेष्ठ फलदायी है। सूर्यपुत्र श्री शनिदेव मृत्युलोक के ऐसे स्वामी है, अधिपति है, जो समय आने पर व्यक्ति के अच्छे बुरे कर्मों के आधार पर उसे दंड देकर सुधरने के लिए प्रेरित करते हैं। लेकिन दोस्तों, हमारे ग्रंथों में शनिदेव की कृपा जिन लोगों पर होती है उनके बारे में कुछ लक्षण बताए गए हैं। आज के वीडियो में हम आपको व्यक्ति के ऐसे लक्षणों के बारे में बताएंगे जिन पर शनिदेव की कृपा हमेशा रहती है। ऐसे व्यक्ति पर शनिदेव हमेशा मेहरबान रहते हैं। ऐसे व्यक्ति को शनिदेव दंड भी देते हैं तो उसे सुधारने के लिए देते हैं। इसलिए अगर आपके भी जीवन में परेशानी चल रही है तो शनि मंदिर जाकर शनिदेव से प्रार्थना अवश्य करें, क्योंकि शनिदेव आपसे रुष्ट नहीं है, बल्कि वे तो आपको सुधारने के लिए इस तरह से आपको दंड दे रहे हैं ताकि आप सुधर जाएं और आपका भविष्य अच्छा बने। तो चलिए जानते हैं कौन से है वो लक्षण। लेकिन दोस्तों, उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाइएगा। तो आइए अब जानते हैं उस व्यक्ति के लक्षण जिन पर शनिदेव मेहरबान होते हैं। यदि किसी व्यक्ति पर शनि मेहरबान है तो उसके साधारण जीवन में कुछ खास बातें दिखाई देती है। ऐसे व्यक्ति का शरीर दुबला पतला होता है और उसके बाल काफी घने होते हैं। शनि का कृपापात्र व्यक्ति अनुशासन के सांचे में ढला हुआ होता है। धीरे धीरे वो अध्यात्म की ओर अग्रसर होता है। ऐसे लोग शुरुआत में देवी देवताओं पर विश्वास नहीं करते हैं, परंतु धीरे धीरे इनका देवी देवताओं पर विश्वास बढ़ने लगता है।
ये लोग अध्यात्म की ओर बढ़ते चले जाते हैं। ऐसे लोगों को छोटी उम्र में हड्डियों के रोग लग जाते हैं। पैरों में मोच आना, हाथ पैर की हड्डी टूटना और जोड़ों में दर्द रह सकता है। अगर आपके अंदर भी ऐसा लक्षण दिखाई देता है तो समझ जाइए कि आपके ऊपर शनिदेव की कृपा है। जिन लोगों पर शनि मेहरबान होते हैं, ऐसे लोग बड़ी से बड़ी परेशानी से निकलने में सक्षम होते हैं। दिक्कत कितनी भी बड़ी हो, समाधान देर सबेर निकल ही आता है। यानी कितनी भी तकलीफें आए, इनको ज्यादा नुकसान नहीं पहुंचता है। इस तरह के व्यक्ति किसी की मदद लेना पसंद नहीं करते और ना ही किसी की मदद से आगे बढ़ते हैं। ऐसे लोग जमीन से अपना सफर शुरू करके एक दिन बुलंदी पर पहुंच जाते हैं। अगर शनिदेव की कृपा आप पर है तो आप हमेशा अपने आप को मजबूत और अधिक स्वतंत्र रूप से पेश करने का प्रयास करते हैं, जैसे कि आप सच में होते हैं। साथ ही आप एक भावनात्मक व्यक्ति हैं। आप किसी से जुड़ जाते हैं तो आपको उसके साथ लगाव हो जाता है और आप उसका साथ छोड़ना पसंद नहीं करते। आप झूठ, पाखंड, बेईमानी करने वाले व्यक्ति से घृणा करते हैं। आप ऐसे व्यक्ति को अपने साथ भी रखना पसंद नहीं करते। आप प्रत्येक काम को अनुशासन से करते हैं। काम में जब तक सफलता नहीं मिलती तब तक अथक प्रयास करते रहते हैं और शनिदेव आपके इस प्रयास से प्रसन्न होकर आपको अंत में फल जरूर देते हैं। दोस्तों, ये लक्षण यदि आप में है तो समझ जाइए कि शनि की कृपा आपके ऊपर है। लेकिन शनिदेव की मेहरबानी के बावजूद जीवन में संघर्ष और सफलता दोनों का दौर जारी रहता है। इसलिए शनिदेव को प्रसन्न करने के लिए कुछ उपाय अवश्य करें। शनि के लिए सरसों के तेल का दान करना और प्रयोग करना काफी अनुकूल परिणाम देता है। अगर शनि के कारण चीजें रुक गई हो और जीवन में कोई सफलता नहीं मिल पा रही है तो सरसों के तेल का विशेष प्रयोग करें। शनि की कृपा पाने के लिए शनिवार को पीपल के नीचे सरसों के तेल का दीपक भी जलाना चाहिए। अगर आप शनिदेव की कृपा पाना चाहते हैं तो शनि मंदिर जाकर काले वस्त्र का दान अवश्य करें। शनिदेव पर तेल चढ़ाएं और शनिदेव से प्रार्थना करें। शनिदेव आपके पिता के समान है। जिन लोगों पर शनिदेव हमेशा मेहरबान रहते हैं उन्हें कष्ट तो वो देते ही हैं, परंतु कष्ट का काल समाप्त करने के बाद ऐसी सफलता देते हैं कि वो व्यक्ति अपने जीवन में कभी उसकी कल्पना भी नहीं कर पा सकता था। तो दोस्तों, ये थे वो लक्षण। जिन लोगों पर शनिदेव मेहरबान होते हैं उनके अंदर ये लक्षण दिखाई देते हैं। अगर आपके अंदर भी ये लक्षण दिखाई देते हैं तो हमें कमेंट में जरूर बताएं और अगर आप शनिदेव के भक्त हैं तो कमेंट में जय शनिदेव जरूर लिखें।
आज के लिए बस इतना ही। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिएगा, दोस्तों को शेयर जरूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाइएगा ताकि आने वाला नॉलेजेबल वीडियो आपको सबसे पहले मिले। दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and thanks for watching my video.